नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। चलिए आज फिर से हम मौजूद हैं एक नई स्टोरी के साथ, एक ऐसी कहानी जो हमारे जीवन में बहुत लाभदायक है, यानी कि हमें एक सीख देने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी है पांच मेंढक की कहानी। दोस्तों, एक समय की बात है, पांच मेंढक एक जंगल से जा रहे थे। चलते चलते उन पांच मेंढकों में से तीन मेंढक एक बड़े से गड्ढे में गिर जाते हैं। पांच में से तीन मेंढक गड्ढे में गिर गए तो ऊपर दो बचे। अब गड्ढे में गिरने के बाद वो तीनों मेंढक ऊपर चढ़ने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो गड्ढा बहुत बड़ा था, उस गड्ढे से बाहर निकलना इतना आसान नहीं था। अब गड्ढे के ऊपर जो दो मेंढक बचे हुए थे वो गड्ढे के अंदर देखकर उन तीनों मेंढकों से बोलते हैं कि अब तुम तीनों इस गड्ढे से कभी बाहर नहीं निकल सकते, ये बहुत बड़ा गड्ढा है, तो तुम्हारा कोशिश करना बेकार है। दोस्तों, ये सुनने के बाद उन तीनों मेंढकों में से एक मेंढक को लगता है कि ये सही बोल रहे हैं, ये गड्ढा बहुत बड़ा है और अब हम इसमें से कभी निकल कभी नहीं निकल सकते। तो वो मेंढक थोड़ी कोशिश करने के बाद हार मान लेता है और उसी गड्ढे में एक जगह आराम से जाकर बैठ जाता है। अब बाकी के जो मेंढक थे अभी भी ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे। अब उन दोनों को देखकर ऊपर वाले मेंढक फिर से उन्हें कहने लगे कि तुम जो कोशिश कर रहे हो ये बेकार है, तुम सब इस गड्ढे से कभी बाहर नहीं निकल सकते और अब तुम्हें अपनी सारी ज़िंदगी इसी गड्ढे में गुजारनी पड़ेगी। अब ये सुनने के बाद जो दो मेंढक कोशिश कर रहे थे ऊपर चढ़ने की, उनमें से एक और मेंढक को ये लगता है कि ये से ये सही बोल रहे हैं कि हम इस गड्ढे में फंसे रह गए, इस गड्ढे से हम कभी बाहर नहीं निकल सकते। वो भी हार मानकर बैठ जाता है, लेकिन अभी भी उनमें से एक मेंढक ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा था। ऊपर वाले दो मेंढक उसे फिर से कहते हैं कि क्या तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है? उन दोनों ने हार मान लिया है और तुम अभी भी ये सोच रहे हो कि इस गड्ढे से बाहर निकल सकते हो। वो ऊपर वाले दोनों मेंढक उसे बोलते रहे, लेकिन उनकी बातों का उस मेंढक पर कोई असर नहीं हो रहा था। वो मेंढक कोशिश करता रहा, कोशिश करते करते वो उस गड्ढे से बाहर निकल गया।
अब उसे में सारे मेंढक देख रहे थे, ये बाहर कैसे निकल गया। चलिए मैं आपको बताती हूँ वो मेंढक बाहर कैसे निकला। वो मेंढक इस बड़े गड्ढे से इसलिए बाहर निकला क्योंकि वो मेंढक बहरा था, उसे कुछ सुनाई नहीं देता था। तो इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है, जब हम ज़िंदगी में कुछ अच्छा करते हैं तो बहुत लोग आते हैं रोकने के लिए, तरह तरह की बातें करते हैं, लेकिन अगर आपको अपने काम में सफल होना है तो बहरे बन जाओ, उनकी बातों को अपने ऊपर असर मत होने दो। लोगों का काम है कहना, वो हमेशा कहते रहते हैं। तुम अच्छा करोगे तो भी कहेंगे, तुम बुरा करोगे तब भी कहेंगे। इसलिए किसी की बातों पर ध्यान मत दो, अपने लक्ष्य में आगे बढ़ते रहो और अपना लक्ष्य हासिल करो।
दोस्तों, समय की कीमत। एक बार की बात है, एक गांव में एक बूढ़ा व्यक्ति रहता था। वह बूढ़ा व्यक्ति अपने बेटे से बहुत परेशान था क्योंकि उसका छोटा बेटा बहुत ही नालायक था, कामचोर था। वह कोई काम नहीं करता था, बस गांव में इधर से उधर घुमा करता था। एक दिन उस बूढ़े व्यक्ति ने अपने बेटे को सबक सिखाने का सोचा। उसने अपने बेटे को अपने पास बुलाया और उसने कहा कि बेटा, घर के अंदर अलमारी में एक घड़ी रखी है, तुम उसे निकाल कर लाओ। लड़का घर के अंदर गया और उस घड़ी को बाहर निकाल कर लाया। फिर उसके पिता ने उससे कहा कि अब तुम एक काम करो, इस घड़ी को अपने साथ बा, बाजार में लेकर जाओ और जितने लोग तुम्हें मिलेंगे उनसे इस घड़ी की कीमत पूछ कर आना। अब वो लड़का उस घड़ी को लेकर बाजार में चला गया। उसने बाजार में सभी लोगों से उस घड़ी की कीमत पूछी। किसी ने उस घड़ी की कीमत दो सौ रुपये बताई, किसी ने उस घड़ी की कीमत पाँच सौ रुपये बताई, तो किसी ने आठ सौ, किसी ने हज़ार। सभी लोगों ने उस घड़ी की कीमत अलग अलग बताई। कई लोग कई लोगों ने एक जैसी। वह लड़का अपने पिता के पास वापस आया और उसने उनसे पूछा, उनसे कहा, पिताजी, सभी लोग ने इस घड़ी की कीमत अपने हिसाब से बताई। किसी ने दो सौ रुपये कीमत बताई, किसी ने पाँच सौ। बूढ़े आदमी ने अपने बेटे से कहा, बेटा ठीक है, तुम घड़ी अलमारी में रख और जाओ। अब अगले दिन फिर से उस बूढ़े व्यक्ति ने अपने बेटे को अपने पास बुलाया और फिर से अलमारी से घड़ी लाने को कहा। लड़का फिर जाता है और अलमारी से घड़ी निकाल कर लाता है। अब बूढ़े व्यक्ति ने अपने बेटे को कहा, जाओ और आज तुम इस घड़ी के अंदर जो समय चल रहा है उसकी कीमत पूछ कर आओ। लड़के को अपने पिताजी की बात को की समझ नहीं आ रही थी। उसके पिताजी आखिर उससे क्या करवाना चाह रहे थे। वह दुखी मन से फिर घड़ी को लेकर बाजार चला जाता है और सभी लोग से उस घड़ी के अंदर चल रहा समय की कीमत पूछता है। लोगों को लगता है कि इस लड़के की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है। कल यह घड़ी की कीमत पूछने आया था और आज समय की। बहुत से लोग ने उसे भगा दिया और कुछ लोग उस पर हंसने लगे। अब लड़का परेशान हो जाता है, सोचता है कि यह मेरे साथ क्या हो रहा है। तभी वह आखिरी बार एक बूढ़े आदमी की दुकान पर जाता है। वहाँ वह बूढ़ा आदमी बहुत व्यस्त था। वह लड़के का सवाल सुनते ही समझ गया कि लड़का उससे क्या पूछना चाह रहा है। उस बूढ़े आदमी ने अपना कुछ समय निकालकर लड़के से कहा, बेटा, यह समय है जिसकी तुम कीमत पूछ रहे हो, इसकी कोई कीमत नहीं लगा सकता। तुम करोड़ों रुपए देकर भी ज़िंदगी का एक सेकंड भी वापस नहीं ला सकते। इसलिए इस टाइम का सही उपयोग करो। सभी के पास दिन में चौबीस घंटे होते हैं। सभी के पास चौबीस घंटे होते हैं। अमीर के पास भी, गरीब के पास भी। ये तुम्हारे हाथ में होता है तुम क्या नया कर सकते हो। तुम अपने एक एक पल का हिसाब रखो, तुम कहाँ कैसा कार्य कर रहे हो। उस दिन के बाद उस लड़के के जीवन में बहुत बदलाव आया। उसकी ज़िंदगी पूरी तरह बदल गई। अपने समय की कीमत समझो और उसका सदुपयोग करो। आज की स्टोरी यहीं समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।